तो आज हम बात करने माले creative comment और standard license की जी हां दोस्तों YouTube पर बहुत सारा इसके बारे में बताया गया है लेकिन फिर भी आपको पूरी जानकरी इसके बारे में नहीं है आज के वीडियो में आपको creative comments और standard license क्या है ये दोनों और कैसे यूज कर सकते हैं हम किसी के वीडियो जो creative comments वाले पहले इसे बारे की से समझिएगा फिर जागर आप इसे अच्छे से यूज कर सकते हैं और creative comments की वीडियो से आप अपने channels को monetize भी कर सकते हैं इसमें कोई problems नहीं होगी लेकिन इसके लिए आपको पूरा method पता होना चाहिए दोस्तों creative comment और standard license जब आता है जब हम वीड दोस्तों standard license default set हो जाता है जब आप videos को upload करते हो तो standard license में यह है कि आप किसी भी creator को पूरे YouTube की community को यह allow नहीं करते कि आप videos आपका यूज करें तो यह standard license में अगर ऐसे में आपकी कोई videos यूज कर लेता है जिस पे आप standard license दे कर रखते हैं तुमसे उस videos का पता लगा सकते हैं आपके channels में C में आएगा कि उसने आपका पूरा का पूरा videos डाल दिया है आप direct वहां से उसे copyright दे सकते हैं अब दोस्तों बात करते हैं creative comments की videos creative comments की क्या rules है और कैसे इसे यूज किया जाता है एक creator के हिसाब से फिर अगर उसे creative comments की video को यूज करना है तो वो कैसे यूज किया आता है तो सबसे पहले दोस्तों creative comments की है इसके लिए दोस्तों आप जो सर्च करेंगे यहां पर YouTube पर सर्च करने के बाद मियाद पर creative comments video set कर देना है और आपके सामें जो भी वीडियो साटीव वाली videos है अब दोस्तों यहां पर सीखने वाली बात यह कि creative comments का वैसे हर को यी ड लगा रखकर, set करके यह मानता हूँ कि यह वीडियो मेरा है लेकिन creative comment का वीडियो सेलेक्ट करने का हक सिरफ उसी को होता है जिसकी पहले वो original वीडियो होती है और YouTube पर आपको बहुत सारे ऐसे fact comments की वीडियो मिलेगी जो huge क्या हुआ है लेकिन वहां से हम वीडियो को उठा सकते हैं लेकिन दोस्तों क्या होता है इसमें असली rule यह है कि जो creator है वो वीडियो अप्लोड कर रहा और वो creative comments की वीडियो को select कर देता है तो उसका मतलब है कि उसे पता है कि वीडियो यूज हो और वो चाहता है कि मेरी वीडियो यूज हो दुबारे से कोई उसे upload कर सकता है लेकिन दोस्तों यूटूब का ये rule से कि अगर आपको उस बंदे ने permission भी दे रखा है creative comments करके select कि भी वीडियो को use करो तो इसका मतलब यह नहीं है कि same to same आप उस वीडियो को upload कर दोगे अगर आपको उन वीडियो को monetize करना है तो creative comments की videos को आपको edit करना होगा खुद से उसका voice ले सकते हैं तो आप उसको use कर सकते हैं दुबारा उसके photos ले सकते हैं जो भी creative comments की videos है लेकिन आपका खुद उस पर creative होना चाहिए कि वो वीडियो से आप क्यों use कर रहे हो तो किस का पूरा वीडियो वैसे का वैसा upload कर दोगे तो दोस्तों वह आपका चैनल री यूज कोंटेंड में नहीं आएगा और आप दुबारा से चैनल को monetize नहीं कर पाऊगे इसलिए दोस्तों आपको अगर creative comments की videos मिल रही है वह और वह original चैनल से मतलब आप वह देख रहे हैं जा और copyright आपको दे सकता है लेकिन वह देगा नहीं लेकिन उसके वीडियो को गल्द यूटूब पर यूज किया जाए तो दोस्तों वह creative comments के owners आपको copyright दे सकते हैं लेकिन आप उसके अच्छे वीडियो अच्छी भलाई के लिए वीडियो यूज करेंगे अच्छा कुछ बोले दोस्तों इस तरीके का creative comments का जो है वो फंडा होता है और इस तरीके से इसका पूरा फायदा भी ले सकते और दे सकते अब दोस्तों यहां पर creative comment यूज करने से क्या benefit मिलता है creative comments अगर आप अपने वीडियो को यूज करोगे तो आप यह मानते आप यह लगाओ कि आप कि जाकर अगर कुछ लोग ऐसे सर्च करते है creative comments की तो वहाँ पर आपकी वीडियोस चलने का जाना चांस होता है इसलिए नए चैनल सवाले कभी कभी creative comments की वीडियोस को अपने खुद को इजादत देते creative comments की वीडियो जिससे उनकी यूज कर सके वीडियोस दोस्तों वीडिय अगर लाइक करके शेर करें comment चुरूर करें